आज के वक्त में किसी व्यक्ति के लिए चाहे छोटा शहर हो चाहे बड़ा शहर हो, घर बनाना इतना आसान नहीं है। लाखों रुपए चाहिए और कई शहरों में तो लाखों का सपना अधूरा, करोड़ों रुपए चाहिए। और अगर मायानगरी मुंबई या दिल्ली की बात की जाए तो शायद करोड़ों से भी आगे निकल करके ये रेस और न जाने कितने रुपयों तक पहुंच गई है। लेकिन सवाल यहां पर यह है, 25 सालों के अंदर एक बाबा अपना साम्राज्य इतना विस्तार करता है कि कासगंज के पटियाली के एक छोटे से गांव में 80 गज के मकान से वो 25 सालों में इतना विस्तार कर लेता है कि वो कई शहरों में अपने फार्म हाउस बना लेता है, कई शहरों में अपने बड़े-बड़े आश्रम बना लेता है। हम और आप तो 100 गज का प्लॉट लेने से पहले सोचते हैं, एक टू बी एच के का फ्लैट लेने के लिए सोचते हैं, बैंक का लोन ले लेते हैं तो ये सोचते हैं कि बीपी और शुगर ना हो जाए। लेकिन सोचिए आप, एक बाबा है, 25 साल में इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा करता है, आखिर पैसा कहां से आता है? Social Media या तमाम जगहों पर इस तरह की चर्चाएं हैं कि बाबा के यहाँ आने वाली महिलाएं या बाबा के यहाँ जो लोग आते थे उनसे वो चंदा लेता था या नहीं लेता था, इसको लेकर अलग-अलग तरह की बातें हैं। लोग कह रहे हैं कि बाबा कोई भी चंदा नहीं लेता था। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि एक व्यक्ति जो कि साकार हरि है, जो कि भोले बाबा है, अगर वो चंदा नहीं लेता तो सत्संग का इतना बड़ा शामियाना जो सजाया जाता था, जो कुर्सियां मंगाई जाती थीं, जो सेवादार आते थे, क्या ये सब फ्री में काम करते थे? क्या ये कोई भी पैसा नहीं लेते थे? क्या टेंट हाउस वाला फ्री में कुर्सियां भेज देता था? ये सारे खर्चे कहां से होते थे? और बाबा ने इतनी जगह जो जमीनें ले रखी हैं या इतनी जगह जो अपने आश्रम बना रखे हैं, वहां का खर्चा कैसे निकलता था? क्या बाबा के पास पुरानी कोई संपत्ति है या पैतृक कुछ संपत्तियां हैं? ये सारी चीजें हर कोई जानना चाहता है। आखिर साकार हरि और भोले बाबा एक कासगंज के पटियाली में 80 गज के एक छोटे से मकान से कैसे अरबों खरबों का साम्राज्य स्थापित कर लेता है? आखिर ये पैसा आता कहां से है? कौन ये पैसे देता है? आपको बताते हैं, जो आसपास के पड़ोसी हैं पटियाली में जो रहते हैं, जो महिलाएं रहती हैं, वो तो ये कहती हैं, बताती तक हैं कि वहां पर बाबा के पास एक दौर में 25 साल पहले कुछ भी नहीं था, न घर में कुछ संसाधन थे, न कुछ था। तो आखिर ये कैसे 25 साल में ग्रोथ लेवल इतना हाई हो गया कि बैंक की एफडी तो 7-8% देती है, अगर उसमें भी बैंक में एफडी कराई होती तो शायद अब इतना पैसा नहीं हुआ होता जितने आज आश्रम बन के तैयार हो गए। क्योंकि हम और आप तो नौकरी पेशा लोग हैं, जब निवेश करते हैं तो बहुत सोच समझ के करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि बाबा के निवेश में ऐसा कौन सा फैक्टर रहा, ऐसी कौन सी बैंक की एफडी आरडी रही जो कि इतना बाबा का विस्तार कर गई कि उनको कई जगहों पर अपने आश्रम बना लिए उन्होंने और पैसा चंदे का लोगों से लिया भी नहीं, जैसा लोग कह रहे हैं। सवाल ये है कि आखिर क्या हुआ, तो हम आपको बताने जा रहे हैं इसकी इनसाइड स्टोरी कि आखिर एक बाबा कैसे धन इकट्ठा करता रहा और लोगों को इस बात की जानकारी भी नहीं हुई। बाबा का खेल बड़ा शार्प था। बाबा बहुत सोची समझी रणनीति के तहत खेलता था। भोले बाबा का सबसे बड़ा हिस्सा वो क्या करते थे, जब सत्संग में डेढ़ लाख दो लाख लोग आते थे और उसके बाद बाबा के पास मंच पर आकर के जो लोग बाबा से बात करते थे या अपनी समस्याओं को लेकर के बातचीत करते थे, बाबा उसका पूरा एक रिकॉर्ड बाबा के सेवादार बनाते थे कि फलाना व्यक्ति अलीगढ़ से आया है, फलाना व्यक्ति कासगंज से आया है, फलाना व्यक्ति मुंबई से आया है, एक कारोबारी है, इसकी बहू के बेटा नहीं हो रहा है या बेटी नहीं हो रही है। यानी कि बाकायदा एक रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता था और उस रिकॉर्ड के मेंटेन करने के बाद जो बाबा इलाज के लिए तमाम चीजें बताया करते थे या जो उसको सलाह दिया करते थे, उसके बाद अगर छह महीने, साल भर बाद या डेढ़ साल बाद ऐसे लोगों का जो समूह या डाटा तैयार होता था, उसके बाद वो व्यक्ति जब उसकी संकट हर लिए जाते थे या उसकी समस्या का समाधान हो जाता था, तो वो बाबा के यहाँ आ करके चढ़ावा चढ़ाया करता था। कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने बाबा के यहाँ पहले सत्संग में हिस्सा लिया और उसके बाद बाबा के यहाँ आ करके उन्होंने बाबा के यहाँ आश्रम के लिए बाबा के यहाँ आ करके पैसे भी दिए और मदद भी की। ऐसी जानकारियां जो स्थानीय हैं, जो आसपास के लोग हैं, वो लगातार दे रहे हैं, जो बता रहे हैं कि बाबा किस तरीके से फलता गया और फूलता गया और लगातार उसकी आय में इजाफा होता चला गया।